नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त की बड़ी अपडेट सामने आ रही है तेलंगाना को लेकर के। आपको बता दें कि तेलंगाना में जैसे ही Congress की सरकार बनी तो तेलंगाना विधानसभा में प्रोटेम स्पीकर बनाया गया Akbaruddin Owaisi को। बता दें कि ये AIMIM के विधायक है और इन्हें प्रोटेम स्पीकर चुना गया ताकि वो तेलंगाना विधानसभा चुनाव में नवनिर्वाचित विधायकों को शपथ दिला सके। लेकिन इस चीज का BJP विधायक T राजा सिंह ने कड़ा विरोध जताया है। उनका कहना है कि वो Akbaruddin Owaisi के सामने जब तक जिंदा हैं शपथ नहीं लेने वाले हैं। न सिर्फ T राजा ने बल्कि जो जी किशन रेड्डी हैं BJP के केंद्रीय मंत्री, उन्होंने भी इस बात पर कड़ा ऐतराज जताया है। आपको बता दें कि हाल ही में संपन्न हुए तेलंगाना विधानसभा चुनाव में चुनकर आए विधायकों को शपथ दिलाने के लिए AIMIM के विधायक Akbaruddin Owaisi को प्रोटेम स्पीकर बनाने के फैसले पर विवाद खड़ा हो चुका है। दरअसल जहां वो आज सदन में पहुंचे तो जो तमाम नवनिर्वाचित विधायक थे Congress के, वो तो शपथ लेते हुए दिखाई दिए, लेकिन पूर्णतः BJP के जो विधायक रहे उन्होंने इस बात को लेकर के कड़ा विरोध जताया। बता दें कि BJP विधायक T राजा सिंह ने कहा कि वो प्रोटेम स्पीकर बनाए गए Akbaruddin Owaisi के हाथों कभी भी विधायक पद की शपथ नहीं लेंगे। इसी के साथ ही T राजा ने कहा कि ओवैसी कासिम रिजवी के वंशज हैं, जो कि हैदराबाद के निजाम के रजाकार सेना के मुखिया थे। इन रजाकारों ने तेलंगाना के लोगों का नरसंहार किया था। ऐसे में वो अकबरुद्दीन के स्पीकर की कुर्सी पर रहते हुए शपथ नहीं ले सकते। साथ ही उन्होंने Congress सरकार पर भी निशाना साधा और कहा कि नए-नए Congress की सरकार और नए-नए मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी के अब चेहरे जो है वो सामने आ रहे हैं। साथ ही उन्होंने कहा है कि ये वही Akbaruddin Owaisi हैं जो कि 15 मिनट में पुलिस हटा लो वाला बयान देते हैं। सुनिए किस तरीके से T राजा जो है वो Akbaruddin Owaisi का कड़ा विरोध जता रहे हैं।
बहुत ही दुर्भाग्य की बात है, नई सरकार, नया Congress का मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी बनने के बाद में Congress का असली चेहरा सामने आया है। हर बार रेवंत रेड्डी ये कमेंट करते थे कि BJP AIMIM बीआरएस एक है, तो आज तेलंगाना की जनता को पता चल गया है कि कौन किसके साथ है, कौन-कौन कब कहां पर मिला है। और आज Akbaruddin Owaisi को, जो कि AIMIM का विधायक है, उनको प्रोटेम स्पीकर बनाया गया।
तो ऐसे व्यक्ति के सामने हम शपथ नहीं लेंगे जो 15 मिनट में 100 करोड़ हिंदुओं को मारने की बात करता है। ऐसे व्यक्ति के सामने हम शपथ नहीं लेंगे जो गौ मांस खाने के लिए हमें प्रेरित करता है, क्योंकि गाय हम सबकी माता है। तो हम कल बॉयकॉट करेंगे और Akbaruddin Owaisi के सामने हम शपथ ग्रहण समारोह में हम सम्मिलित नहीं होंगे। नेक्स्ट डे जो नया स्पीकर जो तेलंगाना राज्य का जो बनेगा उनके चैम्बर में हम लोग जाकर शपथ ग्रहण समारोह करेंगे।
आपको बता दें कि नई विधानसभा या फिर नई संसद के चुने जाने पर किसी वरिष्ठ सदस्य को प्रोटेम यानी कि अस्थायी स्पीकर बनाया जाता है, जो सभी विधायकों या फिर सांसदों को उनके पद की शपथ दिलाता है। प्रोटेम स्पीकर यानी कि अस्थायी स्पीकर के चुने जाने तक ही काम करता है। अब Akbaruddin Owaisi हैदराबाद की चंद्रयान गुट्टा सीट से विधायक चुनकर आए हुए हैं, जबकि T राजा सिंह हैदराबाद की ही गोशाला महल सीट से पुनः विधायक चुने गए हैं। ये वही हैदराबाद है जिसे ओवैसी का गढ़ माना जाता है, जिसके बावजूद BJP के विधायक T राजा ने यहां पर बहुमत के साथ जीत हासिल की। T राजा सिंह ने राज्य के मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी की अगुवाई वाली नई नवेली Congress सरकार पर तुष्टिकरण का आरोप भी लगाया। उन्होंने कहा कि चुनाव के दौरान Congress का कहना था कि BJP और भारत राष्ट्र समिति यानी कि बीआरएस आपस में मिले हुए हैं। उन्होंने तंज कसते हुए कहा, लेकिन अब चीजें साफ-साफ दिख रही है कि कौन किससे मिला हुआ है और कौन किससे नहीं। इसी के साथ ही T राजा सिंह तेलंगाना में BJP के फायर ब्रांड नेता हैं, जो कि अक्सर अपने बयानों की वजह से चर्चा का विषय बने रहते हैं, जबकि Akbaruddin Owaisi सांसद asaduddin owaisi के छोटे भाई हैं और उन्हें विवादित बयान देने के चक्कर में जेल की हवा भी खानी पड़ चुकी है। आपको बता दें कि BJP विधायक T राजा सिंह ने कहा है कि वो इस सामूहिक शपथ ग्रहण समारोह में शामिल नहीं होंगे और Akbaruddin Owaisi के सामने कभी भी शपथ नहीं लेंगे। वो अगले दिन स्पीकर के चैम्बर में जाकर शपथ ले लेंगे। जो नया स्पीकर चुना जाएगा उनके सामने वो शपथ ले लेंगे, लेकिन Akbaruddin Owaisi के सामने जब तक जिंदा हैं वो शपथ नहीं लेने वाले हैं। विधायक T राजा का कहना है कि वो ऐसे व्यक्ति के सामने शपथ कैसे ले सकते हैं जिसने ये कहा था कि यदि 15 मिनट के लिए पुलिस हटा दी जाए तो वहां पर क्या हो सकता है, इसका अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। गौरतलब है कि साल 2012 में Akbaruddin Owaisi ने एक विवादित बयान दिया था जिसको लेकर के खूब हंगामा हुआ था। आपको बता दें, उन्होंने कहा था कि मुसलमान 25 करोड़ है और हिंदू 100 करोड़, लेकिन अगर 15 मिनट के लिए देश में पुलिस हटा दी जाए तो बता दिया जाएगा कि कौन कितना ताकतवर है। बता दें कि राजा सिंह का कहना है कि वो BJP के विधायक दल की बैठक में शामिल होंगे और इस पर बात करेंगे।
अन्य नए चुने हुए विधायक उनकी बात से सहमत है या नहीं। BJP ने हाल ही में संपन्न हुए तेलंगाना विधानसभा चुनाव में आठ सीटें जीती हैं, जो अब तक का उनका राज्य में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। यानी कि लगातार तेलंगाना में BJP की स्थिति और भी ज्यादा यहां पर मजबूत होती हुई नजर आ रही है और यही वजह है कि T राजा सिंह पहले अपने बयानों की वजह से BJP से निलंबित कर दिए गए थे, लेकिन जब तेलंगाना का चुनाव आया तो BJP आला कमान को बकायदा यह सोचना पड़ा और उनका निलंबन कैंसिल करके उन्हें चुनावी मैदान में उतारा गया, जिसके बाद उन्होंने ओवैसी के गढ़ कहे जाने वाले हैदराबाद को ढहा दिया और वहां से प्रचंड जीत हासिल की है। आपको बता दें, इसी के साथ ही BJP के ही जो केंद्रीय मंत्री हैं जी किशन रेड्डी, उन्होंने भी इस बात को लेकर के कड़ा विरोध जताया और उन्होंने कहा कि हम जो Akbaruddin ओवैसी को प्रोटेम स्पीकर बनाया गया है Congress सरकार की ओर से, इसका कड़े शब्दों में विरोध करते हैं, बहिष्कार करते हैं।
भारतीय जनता पार्टी तेलंगाना स्टेट ने तय किया है जो प्रोटेम स्पीकर का अपॉइंटमेंट जो अकबरुद्दीन को नियुक्त किया गया, हम उसको खिलाफ कर रहे, प्रोटेस्ट भी कर रहे, क्योंकि सीनियर्स एमएलए है उनको छोड़कर Congress पार्टी ने मजलिस पार्टी का व्यक्ति को प्रोटेम स्पीकर का अपॉइंटमेंट करना वो विधानसभा का जो नियम है, परंपरा है, ये परंपरा के खिलाफ है। ये बहुत सीनियर एमएलए को अपमान भी है। इसलिए हम चाहते हैं जो प्रोटेम स्पीकर जो मजलिस पार्टी का इलीगली अपॉइंट हुआ है, परंपरा के खिलाफ अपॉइंट हुआ है, उनका समक्ष में हमारा एमएलए ओथ नहीं लेंगे। हम रेगुलर स्पीकर आने के बाद ओथ लेंगे, क्योंकि शासनसभा में जो आज तेलंगाना असेंबली में Congress पार्टी को ज्यादा मेजॉरिटी नहीं है, सिर्फ पांच लोगों का मेजॉरिटी है। क्या होता है पता नहीं, इसलिए इलीगली परंपरा के खिलाफ, नियमों के खिलाफ मजलिस पार्टी को नजीक लेने के लिए, सरकार को बचाने के लिए Congress पार्टी उनको प्रोटेम स्पीकर बनाया। आपको मालूम है, मैं आप लोगों से भी पूछना चाहता हूं, Congress पार्टी जो प्रचार किया है BJP एमएमए एक ही है, अभी कौन एक ही है? इतने दिन से हम बोले तो आप लोग जनता जवाब दिया है, आज जवाब भी मिल गया।
BJP AIMIM एक ऐसा बहुत गलत प्रचार किया, झूठा प्रचार किया। आज कौन AIMIM किसके साथ है? AIMIM टीआरएस के साथ है, AIMIM Congress के साथ है। AIMIM कभी भी BJP के साथ हम आने नहीं देंगे, ऐसी पार्टी के साथ हम कभी मिलके नहीं रहेंगे। आज फिर एक बात वास्तविकता देश के सामने, दुनिया के सामने आया है। Congress पार्टी AIMIM पार्टी एक ही है। वो लोग AIMIM को नजदीक लेने के लिए जो नाम्स को, असेंबली नाम्स को वायलेट करते हुए जो प्रोटेम स्पीकर अपॉइंट करके आज वोटिंग और स्पीकर इलेक्शन किया है, उसको हम बहिष्कार कर रहे हैं। हम अभी हम अभी हम गवर्नर को भी जा रहे हैं, गवर्नर को भी पूरा प्रोटेस्ट करेंगे और मेमोरेंडम भी देंगे और स्पीकर का इलेक्शन रोकने के लिए भी डिमांड करेंगे गवर्नर को। TRS party, Congress party, AIMIM party तीनों एक ही है, तीनों का डीएनए एक ही है, तीनों का मिलके काम करते हैं, तीनों का आज एक ही रास्ते में चलने वाले पार्टी है। ये फिर एक बात सबूत हो गया।
गौरतलब है कि तेलंगाना चुनाव के समय लगातार जहां BJP पार्टी Congress पर आरोप लगा रही थी, तो वहीं दूसरी ओर Congress भी बाकायदा BJP पर आरोप लगाते हुए ये कह रही थी कि BJP जो है वो केसीआर और इसी के साथ ही AIMIM से मिली हुई है। लेकिन अब जब चुनावी नतीजे सामने आ चुके हैं, तेलंगाना में Congress की सरकार बन चुकी है, नए नए सीएम बने हैं रेवंत रेड्डी, तो ये चीजें देखने को मिल रही है कि कैसे जिस AIMIM को वो BJP से मिला हुआ बता रहे थे, उन्हीं के पार्टी के जो विधायक हैं और asaduddin owaisi के भाई Akbaruddin Owaisi हैं, उन्हें प्रोटेम स्पीकर बनाया जाता है। अपने आप में ये देखने वाली बात होती है कि कैसे Congress जो है वो AIMIM के विधायक को साथ देते हुए नजर आ रही है और यही बात दोहराते हुए T राजा सिंह भी नजर आ रहे हैं, क्योंकि उन्होंने सीधे तौर पर कहा कि पहले Congress कुछ बोला कर रही थी इलेक्शन के टाइम पर, लेकिन अब जब नए नए सीएम बने हैं रेवंत रेड्डी, तो उनका भी चेहरा सामने आ चुका है, जो कि असली चेहरा है। वो ये बता रहा है कि कौन किससे मिला हुआ है। अब ये जनता को बताने की जरूरत नहीं, क्योंकि जनता अपने आप में समझदार है और जनता को सब कुछ दिखाई देता है। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।